हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ चिकन टिक्का की रेसिपी और ये चिकन टिक्का हम बनाएंगे Gas Stove पे फ्राई पैन में, बिना Tandoor बिना oven के। ये चिकन टिक्का बहुत टेस्टी बनके तैयार होगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा ये रेसिपी।
तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास जल्दी पहुंच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का स्पेशल रेसिपी।
चिकन टिक्का बनाने के लिए हम लेंगे बोनलेस चिकन और इसे अच्छे से हम साफ़ कर लिए हैं और इसका साइज़ आप अपने पसंद से बड़ा छोटा रख सकते हैं। अब इसे हम मैरिनेट करेंगे। तो चिकन टिक्का के लिए दो बार मैरिनेट करेंगे। तो ये पहला मैरिनेशन है। इसमें हम डाल रहे हैं एक नींबू का जूस, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच करीब हम इसमें नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और इसे अच्छे से मिक्स करके अगर आपके पास टाइम है तो इसे आधे घंटे के लिए रख दीजिए, नहीं तो पंद्रह बीस मिनट के लिए भी रख देंगे तो हो जाएगा। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। अभी अच्छे से मिक्स हो गया, हम इसे ढक के आधे घंटे के लिए हम इसे रखेंगे। तो आधे घंटे के लिए हम इसे रख दिए थे। अब ये हो गया है मैरिनेट, तो इसे साइड में रख देंगे और इसके सेकेंड मैरिनेशन की तैयारी कर लेंगे। तो हम यहाँ पे एक मिक्सिंग बॉल लेंगे और इसमें डालेंगे सरसों तेल। सरसों तेल यहाँ पे बहुत ज़रूरी है क्योंकि सरसों तेल से ना बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है। तो अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन चिकन टिक्का में सरसों तेल से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो हम यहाँ पे दो बड़े चम्मच सरसों तेल ले रहे हैं और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये कश्मीरी लाल मिर्च तीखा बिल्कुल नहीं है, बस इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें हम डाल रहे हैं आधे चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच कसूरी मेथी। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच दही। ये दही बिल्कुल गाढ़ा होना चाहिए, इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर आपके दही में पानी है तो इसे चाय छानने वाले में डाल के रख दीजिए या पतले कपड़े में रख के इसका पानी पूरा निकाल लीजिए। हमको बिल्कुल गाढ़ी दही चाहिए यहाँ पे। तो हम इस दही का पूरा पानी निकाल दिए थे, ये बिल्कुल गाढ़ा दही था। अब ये दही को इसमें रख के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छा सा एक पेस्ट हम तैयार कर लिए। अब हम लेंगे इसमें आधा चम्मच करीब नमक और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये पेस्ट हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम चिकन लेंगे और चिकन को इसमें डाल लेंगे। तो ये चिकन को ना आप थोड़ा सा ऐसे दबा के उसका पानी आप इसमें निकाल लीजिए। ये वाला पानी इस पेस्ट में नहीं डालेंगे हम। तो सारे चिकन को हम हाथ से लेके उसको दबा दबा के उसका पूरा पानी हम निकाल देंगे और ये पानी हम फेंक देंगे। अब पूरे चिकन को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे ताकि ये पेस्ट पूरे चिकन पे अच्छे से लग जाए। तो इसे अच्छे से हम मिला लेते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करके हम ढक के रख देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो इसे दो घंटे के लिए रख दीजिए, पर अगर आपके पास टाइम नहीं है, अगर जल्दी बनाना है तो आप इसे आधे घंटे के लिए भी रख सकते हैं। हम इसे एक घंटे के लिए रखे थे और ये अच्छे से मैरिनेट हो गया है। तो चलिए अब हम चिकन टिक्का बनाएंगे। तो गैस ऑन करके हम एक पैन चढ़ाए हैं और पैन को बिल्कुल हाई फ्लेम पे रखेंगे। गैस पूरा फुल होना चाहिए हमारा, एकदम धुएं वाली गर्म होना चाहिए पैन हमारा। अब इसमें हम डालेंगे करीब एक चम्मच तेल रखे हैं, हमको ज़्यादा तेल नहीं डालना है इसमें। और पूरे तेल को हम फैला लेंगे पूरे पैन में और गैस को हम फुल रखेंगे और पैन भी हमारा बहुत गर्म होना चाहिए, फुल गर्म होना चाहिए पैन भी हमारा। अब हम इसमें चिकन डाल लेंगे। तो एक बार में जितना चिकन आएगा उतना चिकन डाल लेंगे और चिकन डालते ही हम इसे पलट देंगे, क्योंकि अभी पैन हमारा बहुत गर्म है ना, तो ये जलने लगेगा। तो एक बार में पूरा चिकन डाल लेंगे और हम इसे तुरंत पलट देंगे। तो पहले हम चिकन रख लेते हैं और अभी तक हम गैस को फुल ही रखेंगे। अब ये पूरा चिकन हम रख लिए, अब इसे हम पलट लेते हैं। चिकन को पहले हम पलट लेंगे और उसके बाद हम गैस को स्लो टू मीडियम कर लेंगे। गैस को हम कम कर लेंगे, पूरे चिकन को पलट लेते हैं उसके बाद, और 10 मिनट हम इसे ढक ढक के पकाएंगे ताकि चिकन हमारा अच्छे से अंदर से पक भी जाए। ये इतना देर मैरिनेट हो गया रहता है ना कि इसके पकने में टाइम नहीं लगता, बहुत अच्छे से ये अंदर से सॉफ्ट हो जाता है। तो इसे हम ढक दिए हैं और इसे हम 10 मिनट ढक ढक के पकाएंगे और बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। और ये जो डार्क ब्राउन कलर आ रहा है ना, वो ज़रूरी है, तभी चिकन टिक्का का टेस्ट आएगा, बिल्कुल तंदूर जैसा टेस्ट आएगा। ये डार्क ब्राउन स्पॉट्स इस पे होना ही चाहिए, ये जला हुआ नहीं है। आप इसे इतना तक ज़रूर पकाइएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, बिल्कुल ऐसा लगेगा कि आपने इसे तंदूर में बनाया है। तो करीब हमारा 10 मिनट कंप्लीट हो गया है और चिकन भी हमारा अच्छे से पक भी गया है और इसका अच्छा कलर भी आ गया है, तंदूर वाले चिकन टिक्का का कलर आ गया है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं।
तो पूरे चिकन को हम निकाल लेंगे और ये जो मसाला बचा है ना, निकाल लिए हम, और ये जो मसाला बचा है ना, इसको हम फेंक देंगे, हटा देंगे, नहीं तो सेकेंड बैच में ये जल जाएगा और अजीब सा स्मेल आ जाएगा इसका। तो पूरा हम साफ़ कर लिए और पैन में हम डालेंगे फिर से एक चम्मच तेल और सेम प्रोसेस से सेकेंड बैच भी हम अपना चिकन टिक्का का बना लेंगे। तो फिर से गैस को हम फुल कर लेंगे, पैन को फुल गरम कर लेंगे और उसके बाद चिकन को इसमें रख देंगे और पूरे चिकन रखने के बाद तुरंत इसे हम पलट देंगे और गैस को कर देंगे स्लो टू मीडियम और उसके बाद इसे ढक के हम 10 मिनट तक पका लेंगे ताकि ये अंदर से भी पक जाए। तो सेम प्रोसेस से हम अपना पूरा चिकन टिक्का यहाँ पे बना लिए हैं, मेरा पूरा चिकन टिक्का बन गया है। तो अब हम इसमें स्मोकी फ्लेवर देंगे। तो गैस ऑन करके हम एक नेट डाले हैं गैस पे, ये प्रोसेस करने से बहुत अच्छा इसका टेस्ट आ जाएगा। तो एक नेट डालेंगे और इसके ऊपर डालेंगे हम चिकन। गैस को बिल्कुल स्लो रखेंगे और ये प्रोसेस बहुत सावधानी से रख करेंगे, नहीं तो चिकन डालने के बाद ये गैस के कांटेक्ट में आने के बाद इसमें आग लगने लगता है, तो आप इसे थोड़ा सावधानी से रखें। अब इसमें थोड़ा सा आधे आधे चिकन हम रख लेंगे, दो बार में हम कर लिए हैं चिकन को। अब यहाँ पे हम बटर को मेल्ट करके रखे हुए हैं और इसे सावधानी से हम बटर को ऊपर से लगा लेंगे ताकि चिकन हमारा ड्राई नहीं हो। और इसे पलट के हम दोनों साइड बटर लगा के और इसे हम हल्का हल्का सा आग में सेक लेंगे ताकि इसका बहुत अच्छा सा Tandoor जैसा टेस्ट आ जाए। तो यहाँ पे मेरा एक बैच तैयार हो गया, सेकेंड बैच भी हम सेम प्रोसेस से कर लेंगे और बहुत सावधानी से हम इसे करेंगे। ये प्रोसेस करने के बाद चिकन टिक्का का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, बहुत ज़्यादा और बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मेरा पूरा चिकन टिक्का बनके तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। हम यहाँ इसे पुदीने और दही के चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। आप इसे अपने मनपसंद चटनी और सैलेड के साथ खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बनके तैयार होता है, बिना ओवन बिना Tandoor के चिकन टिक्का आप अपने Gas Stove पे और फ्राई पैन में बहुत टेस्टी बना सकते हैं और बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास जल्दी पहुंच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।